हाँ फ्रेंड्स, 69 BPSC का नोटिफिकेशन यद्यपि अभी नहीं आया है, लेकिन जैसा BPSC ने कैलेंडर जारी किया उसके अनुसार 30 सितंबर को BPSC Prelims का एग्ज़ाम संभावित है और उसी के लिए हमारा संस्थान एक टेस्ट सीरीज शुरू करने जा रहा है 4 जून से। जैसा आप सबको भली भांति अब तक ये समझ में बात आई है, जानकारी हो गई है और हमने भी पिछले कई अलग-अलग वीडियोस में चर्चा की इस बात के ऊपर कि अब BPSC एग्ज़ाम का जो ट्रेंड और पैटर्न है लगभग यूपीएससी को फॉलो करने का प्रयास हो रहा है। हालांकि पूरी तरह से अभी यूपीएससी के समकक्ष नहीं हुआ है BPSC, लेकिन काफ़ी हद तक दोनों के बीच के अंतर कम हुए हैं। सिलेबस में अभी भी काफ़ी अंतर है, लेकिन आप प्रश्नों का स्टैंडर्ड देखें तो उसमें काफ़ी हद तक BPSC ने प्रयास किया है यूपीएससी के स्टैंडर्ड को फॉलो करने का। प्रीलिम्स में भी हम देख रहे हैं 68 प्रीलिम्स का जब पेपर हुआ कि कैसे उसमें कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस की भूमिका बढ़ाई गई, निगेटिव मार्किंग शुरू की गई और परिणाम हुआ कि एग्ज़ाम की कठिनाई बढ़ गई और बहुत सारे लोगों को जो 67, 66 में प्रीलिम्स बड़ी आसानी से पास कर रहे थे, 68 में उन्हें प्रीलिम्स पास करने में दिक्कतें हो गई। कटअप भी जहां 115 या उसके ऊपर निकल जा रहा था, कटअप भी काफ़ी नीचे आ गया और हमेशा नेगेटिव मार्किंग के बाद ऐसा होता ही रहा है। तो कहने का मतलब, चूंकि जब BPSC के एग्ज़ाम की अब गंभीरता बढ़ी है, हमारा संस्थान लंबे समय से यूपीएससी के लिए काम करता रहा है और BPSC भी अब चूंकि यूपीएससी के समकक्ष हो रहा है, तो फिर हम हम BPSC के लिए भी प्रयास कर रहे हैं। निबंध से हमने शुरुआत की और अब हम BPSC Prelims की टेस्ट सीरीज शुरू करने जा रहे हैं। 4 जून से यह टेस्ट सीरीज शुरू होगी। कई मामलों में दूसरे से हमारी टेस्ट सीरीज अलग होगी और बेहतर भी हमने प्रयास किया है कि हो। 16 टेस्ट हमने इस टेस्ट सीरीज में प्लान किए हैं, 10 सेक्शनल टेस्ट और 6 फुल लेंथ टेस्ट। हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में ये टेस्ट सीरीज उपलब्ध है। ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों मोड में अगर आप दिल्ली में हैं ऑफलाइन ज्वाइन कर सकते हैं, दिल्ली में नहीं हैं तो ऑनलाइन सुविधा भी है इस टेस्ट सीरीज में। जो 16 टेस्ट होंगे, 10 सेक्शनल टेस्ट हैं और 6 फुल लेंथ टेस्ट हैं। सेक्शनल टेस्ट की प्लानिंग करते समय हमने इस बात को ध्यान में रखा है कि BPSC ने प्रीलिम्स के 150 क्वेश्चंस में किस सेक्शन पर कितना जोर दिया है, स्पेशली 68 BPSC Prelims में। हालांकि उसके पहले के एग्जाम्स का भी ट्रेंड हमने देखा, लेकिन 68 को विशेष रूप से ध्यान रखा।
पुराने पेपर्स की एनालिसिस करने के बाद ये बात समझ में आ रही है, आपने भी देखा होगा, एनालिसिस की होगी तो, कि हिस्ट्री और जनरल साइंस GS के इन दो सेक्शन की भूमिका BPSC Prelims में विशेष रूप से बहुत ज़्यादा रही है। हमने पाया कि अगर ये दो सेक्शन अच्छे से तैयार कर लिए जाएं तो कम से कम 60 से 70 प्रश्न बड़ी आसानी से BPSC Prelims में मिल जाते हैं इन दो सेक्शंस। और फिर उसी तरह से अन्य सेक्शन की जो भूमिका है उसी को ध्यान में रखते हुए हमने 10 सेक्शनल टेस्ट प्लान किए हैं। 4 टेस्ट जिसमें हिस्ट्री से जुड़े हैं, उसमें भी 3 test ancient history, medieval history, modern history से जुड़े हुए, और चौथा टेस्ट केवल बिहार की हिस्ट्री से जुड़ा हुआ। क्योंकि आप देख रहे हैं बहुत सारे प्रश्न प्रीलिम्स में ऐसे होते हैं जो बिहार स्पेसिफिक होते हैं। तब उसके बाद जनरल साइंस की बड़ी भूमिका को ध्यान में रखते हुए 3 टेस्ट पे जनरल साइंस के, एक फिजिक्स, एक केमिस्ट्री, एक बायोलॉजी। और तब उसके बाद फिर GS के अन्य सेक्शन है, एक टेस्ट पॉलिटी, गवर्नेंस, इकोनॉमी, एक टेस्ट ज्योग्राफी और एक टेस्ट फिर Bihar special geography, economy, polity. तो इस तरह से 10 सेक्शनल टेस्ट और तब लास्ट में 6 फुल लेंथ टेस्ट, कुल 16 टेस्ट हो। आप देखेंगे इन सारे टेस्ट में हमने ट्रेडिशनल सेक्शंस को तो लिया ही, जैसे हिस्ट्री है तो 130 प्रश्न हिस्ट्री के होंगे, लेकिन हर टेस्ट में हमने करंट अफेयर्स की भूमिका को भी जोड़ा है। हर टेस्ट में 20 प्रश्न हम करंट अफेयर्स के भी रख रहे हैं। हमेशा कहा जाता है कि एक साल का करंट अफेयर्स अगर आपने बहुत अच्छे से तैयार किया है तो GS में आपको बहुत आसानी हो जाती है, चाहे वो प्रीलिम्स हो और चाहे मेंस। तो उसी बात को ध्यान में रखते हुए कि 30 सितंबर को प्रीलिम्स संभावित है, तो हमें पिछले साल के सितंबर अक्टूबर के करंट डेवलपमेंट से लेके इस साल के अगस्त तक के करंट डेवलपमेंट्स को भली भांति जानना होगा। मंथ वाइज करंट डेवलपमेंट्स को भी हर टेस्ट में हमने शामिल कर दिया। जो फर्स्ट टेस्ट होगा 4 जून का, तो उसमें नवंबर की जो मैगजीन आती है करंट अफेयर्स की, आप देखिए अगर हम दर्पण का ही एक एग्जाम्पल लें, नवंबर की जो प्रतियोगिता दर्पण है वो मार्केट में आ जाती है 7-8 अक्टूबर को। अक्टूबर में आता है नवंबर का अंक, और स्वाभाविक सी बात है कि उसमें जो करंट डेवलपमेंट होता है वो सितंबर का होता है। 7-8 अक्टूबर को तो आ ही गया मार्केट में, मतलब सितंबर को कवर किया जाता है, उसमें 1-2 अक्टूबर तक का कवरेज होता है, 7-8 अक्टूबर को मार्केट में आता है, लेकिन अंक का नाम होता है नवंबर।
तो नवंबर 2022 की मैगजीन जिसमें आई है वो अक्टूबर में और जिसमें करंट डेवलपमेंट्स हैं सितंबर के। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए तो करंट अफेयर्स नवंबर 2022 हमने यहाँ लिखा है, इसका मतलब है कि ये मैगजीन का अंक नवंबर का है, आया अक्टूबर में था, करंट डेवलपमेंट सितंबर के होंगे, तो उसी तरह से मंथ वाइज फिर करंट डेवलपमेंट शामिल किए गए। तो ये 16 टेस्ट की एक टेस्ट सीरीज है। हमेशा कहा जाता है फ्रेंड्स, चाहे वो प्री हो चाहे मेंस हो, कि एक बहुत अच्छा नोट्स, एक बहुत अच्छी समझ ही पर्याप्त नहीं होती जब तक कि आपने प्रश्न अभ्यास नहीं किया हो। जितना ज़्यादा प्रश्न अभ्यास, जितना ज़्यादा आप मॉक टेस्ट करते हैं, आप अपनी ज्ञान, अपनी तैयारी को उतना बेहतर तरीके से निखार पाते हैं। जितने प्रश्न सही होते हैं, कॉन्फिडेंस बढ़ाने में मदद मिलती है। जो प्रश्न सही नहीं होते, आपको गलतियां पता लगती हैं, अपने कमज़ोर पक्ष पता लगते हैं और उनको ठीक करने के लिए आपके पास पर्याप्त मौके उपलब्ध होते हैं। ह्यूमन एरर या मानवीय गलतियां होने की संभावनाएं भी धीरे-धीरे घटती जाती हैं जितना ज़्यादा प्रश्न अभ्यास करते हैं। तो हमेशा ये कहा जाता है कि क्वेश्चन प्रैक्टिस की तो कोई लिमिट नहीं है, जितना कर पाए उतना करना चाहिए। तो वैसी स्थिति में आप ये टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। जो ये टेस्ट होंगे व्याख्या सहित इनके आपको आंसर मिलेंगे और व्याख्याएं भी पर्याप्त विस्तार में कि ताकि आपको उस प्रश्न, वो प्रश्न जिस टॉपिक से जुड़ा है उससे जुड़ी मूलभूत जानकारी उस व्याख्या से ही मिल जाए। और जब हम काफ़ी विस्तृत व्याख्या दे देंगे तो फिर अलग से इसके डिस्कशन की कोई आवश्यकता भी नहीं रह जाएगी, वो लिखित रूप में व्याख्या ही आपके लिए पर्याप्त होगी। तो 16 टेस्ट फ्रेंड 4 जून से शुरू हो रही है ये टेस्ट सीरीज, आप ज्वाइन कर सकते हैं बहुत ही एक नॉमिनल फी के साथ। ये टेस्ट सीरीज उपलब्ध है, केवल एक टोकन फी रखी गई है इस टेस्ट सीरीज के लिए। हाँ, वो जो फी है शुरुआती 100 स्टूडेंट्स के लिए ही फीस है। तो मैं यही सलाह दूंगा कि आप एज सुन एज पॉसिबल इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करें। 4 जून से ये टेस्ट सीरीज शुरू होगी, पहला टेस्ट 4 जून को होगा। स्क्रीन पे मोबाइल नंबर दिख रहे हैं, आप इन मोबाइल नंबर्स पे बात करके अपना एडमिशन कर सकते हैं और टेस्ट सीरीज में शामिल हो सकते हैं। किसी तरह की कोई क्वेरी, कोई डाउट है, वो भी आप इन नंबरों पे बात करके जो भी डाउट है उन्हें क्लियर कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।